तो हेलो फ्रेंड, जैसा कि मैंने आपको कल वीडियो बना के बताया, इसमें बताया one U I five point zero का अपडेट रोल आउट हो चुका है Samsung A52s में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ उसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर जो कि मुझे लगे हैं कि उसके अंदर एड ऑन किए गए। करे तो बहुत सारे फीचर गए, मैं कुछ आपको फीचर बताने वाला हूँ और धीरे धीरे करके सारे आपको बताऊंगा अलग अलग वीडियो में। इकट्ठी बनाऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए छोटी छोटी वीडियोस में बनाने वाला हूँ। आज मैं आपको कुछ उसमें फीचर बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो यहाँ पर जो सबसे पहले जो फीचर दिया गया दोस्तों वो है लॉक स्क्रीन को लेके। आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन को भी मॉडिफाई कर सकते हैं, बहुत अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। कैसे? जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मोबाइल लॉक है। अब मैं इसको यहाँ पर, जैसे मोबाइल लॉक है और मैं यहाँ पर इसको अनलॉक करूँगा और यहाँ प्रेस करके रखूँगा। यहाँ पर मैंने इसको प्रेस करके रखा, यहाँ से आप पासवर्ड डाल के अनलॉक करेंगे तो आपको लॉक स्क्रीन यहाँ पर कस्टमाइज पे ले जाएगा।
यहाँ पर आप क्या कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यहाँ पर इसकी जो वॉच है, वॉच का स्टाइल यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं। इतने सारे वॉच मिल जाएंगे, आप चाहें तो इसमें से कोई सी वॉच को इस्तेमाल कर सकते हैं। कलर चेंज करना चाहो कलर चेंज करना चाहो, यहाँ पर फॉन्ट चेंज करना चाहो तो यहाँ पर फॉन्ट्स को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर साइज वाइज स्क्रीन करना चाहो तो साइज स्क्रीन कर सकते हैं। यहाँ से हटा के आप उसको कोई ड्रैग व्रैग करना चाहो थोड़ा बहुत यहाँ पर कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर कॉन्टैक्ट <coughs> इन्फॉर्मेशन अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हैं। प्लस में जाएंगे तो आप यहाँ पर कोई ऐप जो शॉर्टकट में लगाना चाहते हैं तो ये ऐप भी यहाँ पर ऐड ऑन कर सकते हैं। और नॉर्मल सा अगर आप ये कैमरे वाला आइकन यहाँ से हटाना चाहें तो यहाँ पर भी और कुछ लगा सकते हैं। मतलब कि आप पूरा यहाँ पर लॉक स्क्रीन को डिज़ाइन कर सकते हैं। सबसे पहला चेंजेस आपको यही मिलने वाला है। जो सेकंड जो दिया गया है वो भी इसी के अंदर है, या बोल सकते हैं वॉलपेपर का। यहाँ पर आपको बहुत सारे प्री डिफाइंड वॉलपेपर दे दिए गए हैं जिसको आप यहाँ पर अरेंज करके लगा सकते हैं। कैसे, यहाँ पर जाएंगे सेटिंग पे, सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर वॉलपेपर में। वॉलपेपर जाने में जाने के बाद आपको जाना है ब्राउज माई वॉलपेपर। यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको अलग दे दिए गए। जैसे गैलरी में जाएंगे तो गैलरी में आपको recent wallpapers, favourite wallpapers, videos, screen saver सब आपको यहाँ पर फोल्डर्स वाइज मिल जाएंगे। या नीचे आपको यहाँ पर बहुत सारे जो कस्टमाइज दिए गए हैं ग्राफिकल्स, यहाँ पर जाएंगे तो ग्राफिक्स में इतने सारे आपको वॉलपेपर मिल जाएंगे। ये दोनों में वर्क करेंगे, लॉक स्क्रीन पे भी और होम स्क्रीन पे भी। आपको दोनों ऐसे प्रीव्यू भी देखना चाहें तो देख सकते हैं। और यहीं नीचे कलर्स में जाएंगे तो कलर्स भी आपको इतने सारे दे दिए गए हैं लगाने के लिए। और नीचे वॉलपेपर सर्विस भी दी गई है, आप यहाँ से उसको डिज़ाइन करके लगा सकते हैं। लाइक अगर आपको कोई लगाना है, मान लो आपको ये वाला लगाना है, इस पर गए, यहाँ प्रीव्यू पे क्लिक करा। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद आपको ऐसा दिखाई देगा, आपको देख रहे होंगे ऐसा आपको ये लगाना है। आपको जैसे ही इस पर डन करेंगे और ये डन हो जाएगा। तो सेकंड चेंजेस ये था। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड बताने वाला हूँ वो भी वॉलपेपर के अंदर ही है और ये थोड़ा बहुत ही इंस्ट्रक्शन है। अब यहाँ पर क्या है, जैसा कि आप देखा मैंने डन कर लिया, अब ये है तीसरा चेंजेस। यहाँ पर क्या किया गया है, अब यहाँ पर आप तीसरे चेंजेस में उसकी ब्राइट थोड़ी तेज कर दूँ।
तीसरे चेंजेस में ये है कि पहले क्या होता था वन you आई 4.1 में जो कलर पैलेट्स का ऑप्शन आता था उसमें कुछ चुनिंदा कलर ही होते थे, बट इसमें बहुत सारे कलर दे दिए गए। आप देख रहे होंगे बहुत सारे कलर दे दिए गए और साथ में आप इसको अपने ऐप्स में भी ऐड ऑन कर सकते हैं कि जो ऐप्स है उसके भी कलर यहाँ पर चेंजेस हो जाएँ। तो ये बहुत शानदार है। लाइक मुझे ये वाला लगाना है, मैंने इस पर अप्लाई कर दिया। अप्लाई करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर अप्लाई होने के बाद ये सब जगह चेंजेस हो जाएंगे, ऐप्स कलर्स भी चेंज हो जाएंगे और ये आपका देख सकते हैं पूरा ऐप कलर्स भी यहाँ पर चेंज हो चुके हैं। नोटिफिकेशन पे आएंगे तो ये भी पूरा आपको ऐसे ही दिखने वाला है। तो थर्ड चेंजेस यहाँ पर ये किया गया। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ बताने वाला हूँ वो है कैमरे को लेके। अगर आप यहाँ पर कैमरे को ओपन करेंगे, कैमरे के ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जूम के लिए बहुत अच्छा सिस्टम दे दिया गया है। जैसे यहाँ पर दो पे करेंगे तो आपको यहाँ पर टेन एक्स के जूम, आपको खाली जूम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिंपल आपको एक क्लिक करना है और वहाँ तक आप इसका जूम कर सकते हैं। तो ये फीचर भी यहाँ पर ऐड ऑन किया गया है। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फिफ्थ फीचर है वो भी कैमरे के अंदर ही है। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जो उसके वाटर मार्क है या भी बोल सकते हैं जिसके आपको फोटो के नीचे आपको अपना नाम देना हो तो आप यहाँ पर ऐड ऑन कर सकते हैं। यहाँ जाएंगे सेटिंग पे, सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ वाटर मोड में मिलेगा और यहाँ पर आप इसको ऑन करेंगे तो आप कस्टम कर सकते हैं। पहले वहाँ पर कस्टम का ऑप्शन नहीं मिलता था वन you आई 4.1 में, अब यहाँ पर 5.0 में आपको कस्टम का ऑप्शन मिल गया। आपको यहाँ पर क्लिक करना है, आपको ये सब हटा देना है तो सब हटा दो। आपको जो भी लिखना है लाइक ऐसे लिखा है मैंने, SA Tech यहाँ पर सेव कर दिया और ये वहाँ पर आपको वैसे ही मिलेगा। आप चाहें तो उसका यहाँ पर फॉन्ट्स की स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, आप चाहें तो फॉन्ट्स का स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं और एलिमेंट्स भी यहाँ पर चाहें तो आप चेंज आउट कर सकते हैं। ये चीज़ यहाँ पर आपको दे दी गई है। उसके बाद दोस्तों सिक्स बताने वाला हूँ जो भी इसी के अंदर है। यहाँ पर आप देखेंगे जो सिंगल टैग वाला जो फीचर है, यहाँ पर आपको अब यहाँ पर प्लस में जाएंगे तो आपको यहाँ पर सिंगल सिंगल ले सकते हैं। जैसे आपको बूमर के लिए लेना है तो आप यहाँ पर टिक कर सकते हैं कि आपको कौन कौन सी चीज़ यहाँ पर लेना है, तो वही चीज़ वहाँ पर शूट होगी और दूसरी शीट वहाँ पर शूट नहीं होगी। तो ये यहाँ पर आपको अच्छा ऑप्शन दे दिया गया है। तो सेवन फीचर है वो भी कैमरे के अंदर ही। यहाँ पर जाएंगे आप इफेक्ट्स में तो आपको यहाँ पर आपसे अलग से ऑप्शन दे दिया है क्रिएट फिल्टर और डाउनलोड फिल्टर का। क्रिएट करेंगे तो आप फिल्टर को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं और डाउनलोड करना चाहें तो आप यहाँ पर फिल्टर को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये फीचर यहाँ पर ऐड ऑन कर दिया गया है। सेवेंथ फीचर ये था। उसके बाद दोस्तों जो एट्थ फीचर दिया गया है वहाँ पर आपको जाना है यहाँ सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले जो चेंजेस दे दिया गया है मोड्स एंड रूटीन्स का। यहाँ पर आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं मोड्स, इतने सारे मोड्स मिल जाएंगे। आप मोड्स के हिसाब से अपने आप को डिजाइन कर सकते हैं। लाइक स्लीप मोड में रहें तो आप क्या क्या करें, ड्राइविंग मोड में रहें तो क्या क्या चीज़, एक्सरसाइज हो तो आप यहाँ पर एक एक चीज़ को कस्टमाइज कर सकते हैं। Exercise mode, relax mode, work mode और एड ऑन मोड भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर एट चेंजेस ये दिए गए हैं। नाइन चेंजेस में आएंगे तो यहाँ पर कनेक्टेड डिवाइस के ऑप्शन दे दिए गए हैं। जो भी चीज़ यहाँ पर कनेक्ट करेंगे तो आप सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा और आप यहाँ से उसको इजीली कस्टमाइज कर सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों नाइन्थ जो चेंजेस बताने वाला हूँ वो है यहाँ पर मेन, यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे आपको मिलेगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का ऑप्शन। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये पूरा यहाँ पर चेंज हो गया है। तो लॉक स्क्रीन की सिक्योरिटी लगी हुई है तो वहाँ पर राइट दिखा देगा, अकाउंट सिक्योर्ड है तो सिक्योर्ड बता देगा, फाइंड माई मोबाइल ऑन है तो ऑन बता देगा। ओवरऑल ये पूरी सिक्योरिटी को चेक कर लेगा और बता देगा कि आपके मोबाइल में ये चीज़ की कमी है, मतलब जहाँ टिक नहीं लग रहा समझो वो आपकी दिक्कत है, आपको उसको कर लेना है। और यहाँ प्राइवेसी में जाएंगे तो आपको यहाँ प्राइवेसी मैनेजर वाला ऑप्शन मिल जाएगा, नीचे बायोमेट्रिक ऑप्शन, samsung पासवर्ड सब, सब यहाँ पर आपको मिल जाएगा। मतलब कि ये अलग से कस्टमाइज कर दिया गया है। और आप यहाँ से स्कैन करेंगे तो पूरी, और आप यहाँ से स्कैन करेंगे तो पूरे अच्छे से स्कैन कर लेगा, कोई सिक्योरिटी और प्राइवेसी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम तो नहीं है तो आपको वो बता देगा। तो यहाँ पर आपको ये कर लेना है। नाइन्थ चीज़ ये हो गई। टेंथ चीज़ के लिए आप यहाँ पर आएंगे, जो टेंथ फीचर दिया गया नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर जाना है आपको device and security, battery and device care पे। जैसे ही आप उसमें जाएंगे, यहाँ पर जाने के बाद भी पूरा चेंज हो चुका है। यहाँ पर एक नया फीचर ऐड ऑन किया गया है ऑटो ऑप्टिमाइजेशन का, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। ये क्या करेगा, रिस्टार्ट when needed पे आप क्लिक कर देंगे, जब भी इसको लगेगा कि आपका मोबाइल स्लो चल रहा है या लैग कर रहा है या कुछ इसमें प्रॉब्लम लग रही है या बैकग्राउंड में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चल रही है, तो ऑटोमेटिक आपका मोबाइल को रिस्टार्ट करेगा और आपके फ़ोन को अच्छा रिलैक्स कर देगा ताकि वो अच्छे से चल पड़े, ये चल पड़े। तो ये अब फीचर इसलिए दिया गया है, तो आपको इसको ऑन कर लेना है। बट ये ऑन करने से होगा ये, ये कभी भी ऑटोमेटिक रिस्टार्ट हो सकता है जब उसको लगेगा। दोस्तों यहाँ पर इलेवेंथ फीचर जो दिया गया है वो है नोटिफिकेशन का। यहाँ पर आएंगे आप तो नोटिफिकेशन को यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर जाएंगे सेटिंग पे, सेटिंग में जाने के बाद आपको मिलेगा allow and sound and vibration का ऑप्शन। तो यहाँ पर अगर आप नहीं चाहते कि साउंड आए या वाइब्रेट हो तो आप उसको साइलेंट पे क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पर नीचे की तरफ देखेंगे नोटिफिकेशन टाइप कि लॉक स्क्रीन पे अलाउड हो, अगर लॉक स्क्रीन पे नहीं जाते तो आप क्लिक कर देंगे तो वहाँ नहीं आएगा। वेजेस नहीं चाहते तो वेजेस पे हटा दो, पॉपअप नहीं चाहते तो पॉपअप पे हटा दो। और अगर आप नहीं चाहते कि लॉक स्क्रीन पे भी दिखे तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो वो लॉक स्क्रीन पे नोटिफिकेशन नहीं दिखेगी। तो आप यहाँ से पूरे लॉक स्क्रीन को यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर जो ट्वेल्थ फीचर दिया गया है वो जी I F का। अगर आप कोई यहाँ पर जी I F create करते हैं तो ट्वेल्थ फीचर ये है कि मान लो मैंने ये जी I F create करी हुई है और मुझे इसको एडिट करना है, तो अब यहाँ पर आपको एडिट का ऑप्शन मिल गया है, आप इसको एडिट कर सकते हैं। क्रॉप करना चाहे तो क्रॉप भी कर सकते हैं और कुछ एडिट करना चाहे तो आप यहाँ पर एड ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ पर ट्वेल्थ फीचर ये दिया गया था। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर दिया गया थर्टीन फीचर, वो अभी गैलरी के अंदर। यहाँ पर आप एल्बम में जाएंगे तो आप यहाँ पर एल्बम को कस्टमाइज कर सकते हैं कि कौन-कौन सी एल्बम आपकी जो मेन पे शो हो और सारी एल्बम आपको देखना हो तो वो व्यू वाल पे आपको दिखे, मतलब वहाँ पर आपको सिर्फ लिमिटेड ही दिखें ताकि पूरी नहीं दिखे। जैसे कि आपको दिख रहा होगा select a few additional album to show them all और something in between, it's up to you, मतलब जो बाकी आपकी हिडन रहे। तो आप सिलेक्ट एल्बम करेंगे जो एल्बम आप शेयर करेंगे वो वहाँ पर आपको दिखेंगी और बाकी आपको वहाँ पर नहीं दिखेंगी। तो जिसको भी आप नहीं दिखाना चाहते आप उसको यहाँ पर क्लिक अनक्लिक कर दीजिए, वो वहाँ पर आपको नहीं दिखेंगी। जैसे कि मैंने कैमरा हटा दिया तो अब कैमरे की ऐप आपको यहाँ पर नहीं दिख रही है। अगर देखना हो तो यहाँ पर आप व्यू ऑल में करेंगे तब जाके आपको यहाँ पर पूरी एल्बम्स दिखेगी। तो ये भी यहाँ पर एक नया फीचर को एड ऑन किया गया है। यहाँ पर जो नेक्स्ट फीचर दिया गया है, जो फोर्टीन फीचर जो कि लास्ट बताने वाला हूँ वो ये है कि आप कॉन्टैक्ट के अंदर जाके या फिर बोल सकते हैं एक पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट का कॉल बैकग्राउंड को सेट कर सकते हैं। आप अलग-अलग कॉन्टैक्ट के लिए अलग-अलग बैकग्राउंड सेट कर सकते हैं। आपको सेट करना हो तो यहाँ कॉल बैकग्राउंड पे क्लिक करो, आपको यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करना है, जोन सा लगाना है आपको उस पर क्लिक करना है और उसको सेट एज कॉल बैकग्राउंड पे कर देना है। तो अब इसको सेव करेंगे, जब भी उस बंदे का कॉल आएगा तो आपको उस कॉल बैकग्राउंड के साथ वाला फीचर आने वाला है। तो ये भी बहुत कमाल का है, बहुत टाइम से लोग वेट कर रहे थे, फाइनली इसको रोल आउट कर दिया गया है। और एक आध जो लास्ट फीचर दिया गया है, आप यहाँ से नीचे स्वैप करेंगे नोटिफिकेशन से, यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर तीन नई चीज़ें दे दी गई हैं। जैसे सिंक्रोनाइजेशन का ऑप्शन दे दिया गया है, कलर इन्वर्शन का ऑप्शन दे दिया गया है, हाई कंट्रास्ट फॉन्ट्स के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन दे दिया गया है और सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के लिए भी आपको ये ऑप्शन दे दिया गया है। पहले यहाँ पर नहीं थे, अभी ये नोटिफिकेशन पे एड ऑन कर दिए गए हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, मैंने आपको पंद्रह फीचर बताए, पर बहुत सारे यहाँ पर फीचर ऐड ऑन किए गए। ये मैंने बेसिक्स फीचर बताए जो कि इसमें बहुत काम के फीचर फिलहाल ऐड ऑन किए गए हैं। आपको क्या लगता है ये फीचर आपको आपने देखी या नहीं देखी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो थैंक you.
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर हमें डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पर डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो हो सके तो मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।